Hey everyone, welcome to Adda247. This is Aditi और इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है Diffusion. सो, हम पढ़ रहे थे ग्रेड 9 Biology का chapter 1, that is fundamental unit of life, और इस वीडियो के अंदर हम Diffusion कवर करेंगे। ये कॉन्टिन्यूएशन में चल रहा है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का हमने स्ट्रक्चर पढ़ा था और हमने देखा था कि वो सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, वो अलाउ करती है entry and exit of some molecules only. और हमने ये भी देखा था कि जैसे गैसेस का मूवमेंट होता है थ्रू द सेल्स, यानी कि सेल से के अंदर और सेल के बाहर, वो Diffusion के थ्रू होता है। मगर ये Diffusion क्या होता है, आज हम इसका मतलब समझने वाले हैं। Diffusion वर्ड हम केमिस्ट्री में भी बहुत बार सुनते हैं, हम Biology में भी बहुत बार सुनते हैं और फिजिक्स में भी सुनते हैं बेसिकली, ठीक है। अगर मैं Diffusion को सिंपल टर्म्स में डिस्क्राइब करूं तो Diffusion का मतलब होता है टू स्प्रेड आउट, कोई चीज स्प्रेड हो रही होगी, ठीक है। आप एक एग्जाम्पल ले सकते हो, लेट्स से आपने ग्लास लिया, ठीक है, उस ग्लास के अंदर आपने एक ड्रॉप इंक की डाली, थोड़े टाइम बाद देखोगे वो इंक पूरे ग्लास में फैल जाएगी। एक एग्जाम्पल और है, आप कमरे के कोने में खड़े हुए हो, ठीक है, वहां आपने परफ्यूम डाला और उस कमरे के दूसरे कोने में कोई और बंदा खड़ा है, ठीक है, वो आपके परफ्यूम की स्मेल को सूंघ सकता है। कैसे? क्योंकि वहां जो परफ्यूम आपने जब डाला तो उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो स्प्रेड हुए हैं, ठीक है, एनवायरनमेंट पे, इसलिए जो दूसरे कोने में, अ, इंसान खड़ा है उसको वो चीज़, वो स्मेल आ रही है। तो ये क्या है, ये सारे एग्जाम्पल किस चीज़ के हैं? ये है Diffusion। Diffusion मतलब स्प्रेडिंग आउट। अगर मैं इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कंटेक्स्ट में पढ़ाती हूँ तो हमने ये देखा था कि गैसेस मूव करती हैं सेल के अंदर से सेल के बाहर। कौन-कौन सी गैसेस? हमने पर्टिकुलरली दो गैसेस के बारे में देखा था, हमने देखा था ऑक्सीजन और CO2। बच्चों होता क्या है ना, ह्यूमन बॉडी के अंदर सेल ही सेल है, बहुत सारी सेल है, बेसिक यूनिट सेल ही है भाई, है ना। अब क्या होता है, जब भी हम ब्रीद इन करते हैं तो जब हम ब्रीद इन करते हैं तो हम ऑक्सीजन लेते हैं। ये ऑक्सीजन हमारी बॉडी में जितनी भी सेल्स प्रेजेंट है वहां पे जाती है, ठीक है। तो क्या होता है भैया, सेल करती है रेस्पायर। कैसे करती है? वो ले लेती है ऑक्सीजन, ठीक है। हमने ब्रीद इन करा, ब्लड के थ्रू ऑक्सीजन ट्रैवल होती है और वो हमारी सेल्स में चली जाती है। जब रेस्पिरेशन होता है सेल के अंदर तो बाई प्रोडक्ट में बनता है CO2। मगर CO2 तो सेल के लिए एक वेस्ट मटेरियल है, तो वो क्या करेगी, इसको बाहर निकाल देगी सेल से, ठीक है। तो ये CO2 जो कि एक वेस्ट मटेरियल है, ये चला जाता है सेल के बाहर। अब जो ये मूवमेंट होता है गैसेस का, ये कैसे होता है? ये होता है Diffusion से। Diffusion क्या होता है? Diffusion is nothing but the movement of molecules, ठीक है, बेसिकली सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स और solvent molecules from high to low concentration, ठीक है। तो Diffusion के अंदर मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, वो सॉल्यूट के भी हो सकते हैं, सॉल्वेंट के भी हो सकते हैं, मगर मूव वो हमेशा हाई से लो कंसंट्रेशन करेंगे। एक बात तो हो गई ये। अब सॉल्यूट और सॉल्वेंट, अगर किसी को इसमें कंफ्यूजन है मैं एक बार क्लियर कर देती हूँ। देखिए कोई भी सॉल्यूशन होता है लेट्स से, ठीक है, मैं क्या बता रही हूँ, मैं बता रही हूँ आपको सॉल्यूशन। कोई भी सॉल्यूशन जो होता है ना वो बना होता है आपका सॉल्यूट से और सॉल्वेंट से। अब देखो सबसे बढ़िया तरीका क्या है इसको याद करने का, दिमाग में रखो शुगर सॉल्यूशन। आपने एक शुगर का सॉल्यूशन लिया, मतलब शुगर सॉल्यूशन में क्या होगा, पक्का चीनी पानी में घुली होगी, यही तो होगा। अब जो यहाँ पे है पानी, वो तो बिहेव करता है बच्चों सॉल्वेंट की तरह। वेंट इज समथिंग जिसमें आप कोई चीज डिसॉल्व कर रहे हो, और जो आपने ऊपर से शुगर मॉलिक्यूल डाला है, ठीक है, वो बिहेव कर रहा है सॉल्यूट की तरह, ठीक है। तो जिस चीज में डालते हो वो है सॉल्वेंट, जिसको डालते हो वो है आपका सॉल्यूट। बात समझ आई? अब मैंने क्या बताया, डिफ्यूजन के अंदर मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं from high to low concentration. वो सॉल्यूट के भी हो सकते हैं, वो सॉल्वेंट के भी हो सकते हैं, मगर मूव हाई से लो कंसंट्रेशन ही करेंगे। कैसे करेंगे अब देखते हैं। देखो लेफ्ट वाला डायग्राम देखो, ये एक सेल है, ठीक है। सेल के बाहर क्या है, लेट्स से ये कोई गैस है, ये आपकी समझ लो ऑक्सीजन गैस है। अब सेल के अंदर है ऑक्सीजन कम, बाहर है ऑक्सीजन ज्यादा, तो क्या होगा, सेल बाहर से अंदर ऑक्सीजन को ले लेगी। कैसा मूवमेंट हो रहा है भैया, बाहर ज्यादा तो बाहर का मूवमेंट, बाहर से अंदर मूवमेंट हो रहा है, यानी कि बाहर जो हाई ऑक्सीजन है वो अंदर मूव कर रही है जहां पे आपकी लो ओ टू प्रेजेंट है, ठीक है। So movement is happening but happening from high to low concentration. This is your diffusion. जब कभी क्या होता है, लेट्स से अब उसने ऑक्सीजन अंदर ले ली, अब अंदर क्या है भैया, ऑक्सीजन है, सेल ने रेस्पायर किया, बाई प्रोडक्ट सी ओ टू बन गया। अब इस सी ओ टू को सेल को बाहर निकालना है, तो सी ओ टू को कैसे बाहर सेल निकालेगा, वो फिर निकालेगा डिफ्यूजन के थ्रू। अब क्या होगा, लेट्स से अंदर भैया सी ओ टू भर गई है, ठीक है, अब अंदर सी ओ टू ज्यादा है पर बाहर सेल के एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में सी ओ टू कम है, फिर मूवमेंट होगा, फिर वैसे ही होगा, कैसे, लो से हाई कंसंट्रेशन। मगर यहाँ पे अंदर क्या है, सी ओ टू की मात्रा ज्यादा है, तो अंदर जो सी ओ टू की मात्रा ज्यादा है वहां से बाहर की तरफ सी ओ टू मूव करेगा जहां एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में सी ओ टू की मात्रा कम है। सिंपल, हमेशा याद रखना, डिफ्यूजन के अंदर मूवमेंट होता है, सॉल्यूट भी हो सकता है, सॉल्वेंट भी हो सकता है, मगर होगा हाई से लो कंसंट्रेशन ही। इतनी बात हमेशा याद रखना। अब देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये डिफ्यूजन हम बायो में भी पढ़ते हैं, फिजिक्स में भी पढ़ते हैं, केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, जस्ट सबका सेम ही रहता है भैया कि मॉलिक्यूल मूव करते हैं हाई से लो कंसंट्रेशन। अब Diffusion गैसेस के केस में भी देखा जाता है, लिक्विड के केस में भी देखा जाता है और सॉलिड के केस में भी। बट फ़र्क इतना है, गैसेस में बहुत ज़्यादा देखा जाता है क्योंकि गैसेस के जो पार्टिकल्स होते हैं उनका जो इंटरमोलिकुलर स्पेस होता है वो बड़ा ही you know कम होता है। इधर उधर आप समझ लो एक कंटेनर है आपके पास जिसके अंदर कोई गैस है, इधर उधर पार्टिकल्स बम्बार्ड कर रहे होंगे, इंटरमोलिकुलर स्पेस बहुत ही कम है। कोई चीज़ लिक्विड है, इंटरमोलिकुलर स्पेस थोड़ा कंपैरेटिवली ज़्यादा है गैस के, मगर अगर कोई चीज़ सॉलिड है, let's say this is a pen, तो ये क्या है, एक सॉलिड है ना, ठीक है, डेफिनेट शेप वॉल्यूम, टेंशन मत लेना, केमिस्ट्री में सब पढ़ेंगे। बट यहाँ पे हम क्या समझ रहे हैं कि मॉलिक्यूल्स बड़े ही पास पास हैं, ठीक है, तो जितने पास पास होते हैं ना उतना ही तो मूवमेंट कम हो पाएगा। तो डिफ्यूजन क्योंकि मूवमेंट है तो वो सॉलिड के केस में सबसे कम है, फिर वो लिक्विड में, मगर गैसेस में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। यही सिंपल जेस्ट है। अगर मैं Biology के टर्म्स में अगर आपको इस चीज़ को समझाती हूँ तो भाई यही है, plasma membrane selectively permeable membrane है। गैसेस का मूवमेंट होता है डिफ्यूजन के थ्रू। कैसे होता है? सेल के अंदर कोई गैस ज़्यादा है, लेट्स से अगर CO2 ज़्यादा है तो CO2 को मूव करना है बाहर, क्योंकि बाहर CO2 कम है, तो वो मूव करती है आपके डिफ्यूजन के प्रोसेस से। कैसे? स्पॉन्टेनियस मूवमेंट होगा, ठीक है, हाई से लो कंसंट्रेशन पे होगा। ऐसी ऑक्सीजन सेल के बाहर ज़्यादा है, ठीक है, अंदर सेल के कम है और सेल को चाहिए ऑक्सीजन, तो वो क्या होगा, बाहर से अंदर आ जाएगी, again movement will happen but it will happen from high to low concentration, ठीक है। तो कभी भी होगा डिफ्यूजन के अंदर स्पॉन्टेनियस मूवमेंट होता है, हाई से लो कंसंट्रेशन ही होता है। इतना जरा सा कंसेप्ट है, होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसी के कंटिन्यूएशन में पढ़ने वाले हैं ऑस्मोसिस, जिसमें हम एक्टिविटीज़ भी पढ़ने वाले हैं जो आपकी एनसीईआरटी में दे रखी है। जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, हम कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, एक्टिविटीज़ भी नहीं छोड़ेंगे, हम इंटरनल क्वेश्चंस भी नहीं छोड़ेंगे और हम एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। तो एक एक एनसीईआरटी का कंसेप्ट लेके चलते, या हमने डिफ्यूजन क्लियर कर लिया है, नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ऑस्मोसिस।